Hello friends, welcome to my Study Fit of Physical Education channel. दोस्तों, आज के सेशन में 20 एमसीक्यू क्वेश्चन है। जैसा कि मैं कल बोली थी कि शाम को भी वीडियो अपलोड होगा, किसी कारणवश दोस्तों मैं समय नहीं निकाल सकी, बट आज से आपको दोनों टाइम वीडियो अपलोड होगा जब तक आपका परीक्षा नहीं हो जाता। दोस्तों, जैसा कि अभी तक जितने भी फिजिकल एजुकेशन एग्जाम्स हुए हैं उन सभी से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छाट के मैं आपके समक्ष ला रही हूँ और शुरू से लास्ट तक सभी क्वेश्चंस देखिएगा। समय नष्ट न करते हुए चलते हैं आज के क्वेश्चंस के तरफ। तो क्वेश्चन है दोस्तों कि जांघ के सामने की मांसपेशियों को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों, जांघ के सामने के मसल्स को हम जानते हैं क्वाड्रिसेप्स मसल्स के नाम से। क्वाड्रिसेप्स मसल्स जो है चार पेशियों से मिलकर बनी होती है, rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis. ये चारों मिलकर क्वाड्रिसेप्स मसल्स कहा जाता है। क्वाड्रिसेप्स मसल्स ग्रुप जो होती हैं जांघ को, घुटने को विस्तार करने में एंड हिप को मोड़ने में काम आती है। और क्वाड्रिसेप्स मसल्स जांघ के जस्ट पीछे हैमस्ट्रिंग मसल्स होती है जो तीन पेशियों से मिलकर बनी होती है, biceps femoris, semi membranosus and semitendinosus, जो जांघ को, जो घुटने को मोड़ने के काम आती है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। एंड यहाँ पे ट्रेपेजियस मसल्स जो होती है वह पीठ के ऊपरी हिस्से में गर्दन के पास होती है। यहाँ पे बी जो है सोलियस मसल्स जो है वह पैर के निचले भाग में पाई जाती है। यहाँ पे क्वाड्रिसेप्स आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number C. And question number two है कि एक फुटबॉल मैच में एक टीम को कितने टाइम आउट मारने हैं? तो दोस्तों, एक football match how many times out of allowed to a team in football match. तो फुटबॉल मैच एक ऐसा गेम है जिसमें कोई टाइम आउट नहीं होते हैं। यहाँ पे उपरोक्त में से कोई नहीं आपका राइट आंसर हो जाएगा। एंड नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री है कि प्राचीन ओलंपिक खेलों में जीतने वालों को पुरस्कृत किया जाता था। Winners of the ancient Olympic games were rewarded with. तो किस चीज़ से रिवॉर्ड यानी पुरस्कृत किया जाता था जो प्राचीन ओलंपिक खेल में जीत हासिल करता था? तो दोस्तों दोस्तों उसको जैतून की पत्तियों के मुकुट से सुशोभित किया जाता था। ठीक है, क्राउन्स ऑफ अलाउ लिप्स। तो यहाँ पे प्राचीन ओलंपिक खेलों में विजेता को जैतून की पत्तियों के मुकुट से दिया जाता था। जबकि वर्तमान में आधुनिक ओलंपिक खेल में पहली बार पदक दिया गया 1912 विजेताओं को सबसे पहले पदक दिया गया उन्नीस सौ बारह सेंट, उन्नीस सौ चार सेंट लुइस, सॉरी दोस्तों, उन्नीस प्रथम बार विजेताओं को गोल्ड दिए गए, या आप कह सकते हैं विजेताओं को प्रथम बार पदक दिया गया तो उन्नीस सौ चार सेंट लुइस ओलंपिक में। लेकिन ओलंपिक में प्रथम बार ठोस स्वर्ण पदक दिया गया तो उन्नीस सौ बारह स्टॉकहोम स्वीडन में। और याद रखिएगा जो स्वर्ण पदक दिया जाता है वो बानवे दशमलव पाँच परसेंट सिल्वर एंड छः ग्राम सोने का मढ़ा हुआ होता है। एक क्वेश्चन पूछा भी था बीपीएससी टीआरई टू में, ठीक है, बानवे दशमलव पाँच परसेंट सिल्वर यानी चांदी एंड छः ग्राम सोना से मढ़ा हुआ होता है, ठीक है। क्वेश्चन पूछा भी था दोस्तों टीआरई टू में कि ओलंपिक स्वर्ण पदक निम्नलिखित में से किससे बनता है, तो छः ग्राम सोने से मढ़ा हुआ और कम से कम बानवे दशमलव पाँच परसेंट चांदी से मढ़ा होता है और तीन मिलीमीटर मोटा होता है और छिहत्तर सेंटीमीटर व्यास का होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है कि स्थिर ताकत को यह भी कहा जाता है, यानी static strength is also called. आप समझ सकते हैं दोस्तों स्थिर ताकत किसको कहा जाएगा, जिसमें मांसपेशी न घटती है न बढ़ती है लंबाई, तो उसको हम आइसोमेट्रिक ताकत कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आइसोमेट्रिक स्ट्रेंथ आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि आइसोमेट्रिक, आइसो मतलब सेम और मैट्रिक मतलब लंबाई, सेम लंबाई जिसमें कोई प्रत्यक्ष गति नहीं दिखाई देती, कोई कार्य होता दिखाई नहीं देता, पेशी की लंबाई सेम होती है, कोई चेंज नहीं होता, जैसे दीवार को धक्का मारना। जैसे कि आइसोमेट्रिक की खोज उन्नीस सौ तिरपन में हेरिंगल मूलर ने किया था। आइसो, दूसरा होता है आइसोटोनिक, जिसे ली डोनो ने उन्नीस सौ चौवन में खोजा था। आइसोटोनिक में पेशी की लंबाई घटती बढ़ती है, दो प्रकार का होता है, जब कम होती है तो इसे कंसेंट्रिक और ज़्यादा बढ़ती है तो उसे कहते हैं इसेंट्रिक। और आइसोटोनिक के अंतर्गत कैलिस्थेनिक व्यायाम, एक ही स्थान पर दौड़ना, भार प्रशिक्षण, मेडिसिन बॉल थ्रो जो उपकरणों और बिना उपकरणों दोनों के साथ किया जाता है। तीसरा होता है आइसोकाइनेटिक, आइसो मतलब सेम, काइनेटिक मतलब गति, यानी सेम गति होती है। उन्नीस सौ अड़सठ में जेम्स पेराइन ने इसको खोजा था। यह भी क्वेश्चन पूछा हुआ था बीपीएससी टीआरई टू में कि किसने खोजा था। और आइसोकाइनेटिक में सेम गति होता है, मशीनों के द्वारा ज़्यादातर किया जाता है, जैसे पानी वाले खेलों में, जैसे रोइंग, नाव खेलना, तैरना आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वागनर वाइल्ड प्रतियोगिता निम्न में से किस श्रेणी में आती है? तो दोस्तों वागनर वाइल्ड प्रतियोगिता जो है वो नॉकआउट टूर्नामेंट के अंतर्गत आती है। किस टूर्नामेंट के अंतर्गत आती है? वागनर वाइल्ड प्रतियोगिता नॉकआउट टूर्नामेंट के अंतर्गत आती है। तो यहाँ पे देख ऑप्शन में कहाँ पे नॉकआउट दिया हुआ है आपको, तो नहीं दिया हुआ है दोस्तों। तो नॉकआउट टूर्नामेंट जो है चार प्रकार की होती है, सिंगल नॉकआउट, डबल नॉकआउट, सांत्वना टूर्नामेंट यानी consolation tournament and Wagner Wild elimination tournament. तो यह नॉकआउट के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे आपका नॉकआउट प्रतियोगिता नहीं दिया हुआ है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। क्या हो जाएगा? उपरोक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम बार एस्ट्रोटर्फ पर हॉकी मैच किस ओलंपिक में संपन्न कराया गया? In which Olympic was the hockey match held on AstroTurf for the first time? तो यह एस्ट्रोटर्फ पर सबसे पहले हॉकी मैच कराया गया। कब कराया गया दोस्तों? तो 1976 का मॉन्ट्रियल, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट होगा। 1976 का मॉन्ट्रियल ओलंपिक एस्ट्रोटर्फ पर खेला जाने वाला प्रथम ओलंपिक था। यह विशेष रूप से खेल के लिए कृत्रिम घास का मैदान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लगातार प्रशिक्षण विधि किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया, यानी continuous training method was propounded by whom. तो किसके द्वारा कॉन्टिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड जो है खोजा गया, प्रतिपादित किया गया? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉन्टिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड जो है अर्नेस्ट वी आकन के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, अर्नेस्ट वी आकन के द्वारा 1920 में खोजा गया। एंड यहाँ पे जो इंटरवल ट्रेनिंग मेथड है रेंडले व गर्चलर विकिला ने 1920 में किया था, ठीक है, वर्ल्डमर गर्चलर विकिला ने 1920 में इंटरवल ट्रेनिंग मेथड की खोज किया था जो गति सहनशीलता को डेवलप करता है। एंड एंडर्स एडमसन मॉर्गन ने सर्किट ट्रेनिंग की खोज किया था उन्नीस सौ सत्तावन में। एंड फॉर्टलेक ट्रेनिंग मेथड की खोज उन्नीस सौ सैंतीस में गोस्टा होमलर ने किया था, जिसमें से कॉन्टिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड सहनशीलता डेवलप करता है, इंटरवल ट्रेनिंग मेथड गति सहनशीलता एंड फॉर्टलेक मेथड सहनशीलता एंड सर्किट ट्रेनिंग शक्ति सहनशीलता को डेवलप करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर रचना एक महत्वपूर्ण घटक है, यानी body composition is an important component of. तो हमने आपको बताया ही था कि जो हमारा फिजिकल फिटनेस है वो दो भागों में बांटा गया है, health related physical fitness and motor skill related physical fitness, जिसमें से हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत पांच कंपोनेंट एंड पांच कंपोनेंट आपका motor skill related physical fitness में आएंगे।
जिसमें से हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत muscular strength, muscular endurance, cardio respiratory endurance, flexibility and body composition आता है। और motor skill related physical fitness के अंतर्गत strength, endurance, flexibility, speed, coordination आता है। यहाँ पे बॉडी कंपोजिशन किसमें आ जाएगा दोस्तों? यहाँ पे हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत यानी स्वास्थ्य संबंधी क्षमता के अंतर्गत आएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मन जिम्नास्टिक का पिता किसे कहा जाता है? तो दोस्तों जर्मन जिम्नास्टिक का पिता गर्ट्स मर्स को बोला जाता है, जिन्होंने दो पुस्तक लिखी हैं, जिम्नास्टिक फॉर द यंग और खेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि पेशी का निम्न में से कौन सा कार्य है? Which of the following is the functions of a muscles. तो दोस्तों यहाँ पे जो है एगोनिस्ट, एंटागोनिस्ट, न्यूट्रलाइजर, ये तीनों का कार्य करता है मसल्स। ठीक है, तो यहाँ पे उपरोक्त में से एक से अधिक option number D right answer होगा। ठीक है, more than one of the above, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। जैसा कि आपका मसल्स जो है, जो कार्य होता है, यहाँ पे मसल्स का कार्य कई प्रकार से होता है, जैसे कि agonist, antagonist, stabilising, fixator, supporting, neutralisers and synergistic. इतने सारे कार्य होते हैं मसल्स के, जिसमें से एगोनिस्ट जो होता है यानी प्राइम मूवर का कार्य करता है। जब जो है मांसपेशी गति करने के लिए मुख्य भूमिका अदा करती है उसको एगोनिस्ट बोला जाता है। जैसे कि हम अपना एल्बो फ्लेक्शन यानी कि हाथ को मोड़ रहे हैं, उस कंडीशन में मुख्य भूमिका अदा कर रहा है एगोनिस्ट बाइसेप्स मसल्स, तो जो मुख्य भूमिका अदा करता है उसको एगोनिस्ट बोला जाता है, और जो उसके विपरीत भूमिका अदा करता है उसको एंटागोनिस्ट बोला जाता है, प्रतिस्पर्धी। तो जो मुख्य भूमिका, जैसे कि हम हाथ को मोड़ रहे हैं, इस कंडीशन में मुख्य भूमिका अदा कर रहा है हमारा बाइसेप्स मसल्स, तो यहाँ पे बाइसेप्स मसल हमारा एगोनिस्ट हो गया, और उसके विपरीत भूमिका कौन अदा कर रहा है? ट्राइसेप्स मसल्स। यहाँ पे ट्राइसेप्स हो गया एंटागोनिस्ट। इसी का जस्ट कंडीशन अगर हम हाथ को फैलाएंगे तो हाथ को एक्सटेंशन यानी कि फैलाने में मुख्य भूमिका अदा कर रहा है ट्राइसेप्स मसल्स, तो यहाँ पे फैलाने में मुख्य भूमिका अदा कर रहा है ट्राइसेप्स मसल्स, तो एगोनिस्ट का कार्य कर रहा है ट्राइसेप्स, और उसके विपरीत भूमिका अदा कर रहा है बाइसेप्स मसल्स, तो फैलाने में बाइसेप्स मसल जो है वो एगोनि-, एंटागोनिस्ट का काम कर रहा है। तो I hope कि आपको एगोनिस्ट और एंटागोनिस्ट में अंतर समझ में आया होगा। और न्यूट्रलाइजर का होता है दोस्तों, न्यूट्रलाइजर ये होता है कि जो गति जब हम करते हैं तो गति के दौरान पेशी जो है अन्य कोई गलत गति नहीं करती, यानी एल्बो फ्लेक्शन के दौरान कोई सुपाइनेशन नहीं होता, क्योंकि पेशी जो है अनावश्यक गति नहीं होने देती है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह दोस्तों, कि किसी संक्रामक रोग को, यानी किसी यहाँ पे नहीं है, किस संक्रामक रोग को हेंसेस डिजीज, हेंसेस रोग कहा जाता है? Which infectious disease is called Hansen's disease. तो यहाँ पे दोस्तों आपने देखा होगा बैक्टीरियल, बैक्टीरिया के द्वारा फैलने वाला रोग है कुष्ठ रोग, जिसे हम लेप्रोसी कहते हैं इंग्लिश में, जो जिसे हम हेंसेस डिजीज के नाम से भी जानते हैं। जो कुष्ठ रोग लेप्रोसी होता है, जिसे हेंसेस डिजीज के नाम से भी जानते हैं, यह माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री से फैलता है, ठीक है। एंड जो कुष्ठ रोग होता है लेप्रोसी, ये त्वचा, तंत्रिका, त्वचा, म्यूकस मेम्ब्रेन को हानि पहुंचाता है। यहाँ पे जगह जगह गांठ बन जाता है, हाथ पर की उंगलियों की ऊतकों का नष्ट हो जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई खेलों का प्रतीक चिन्ह क्या है? What is the symbol of Asian Games? दोस्तों एशियन गेम का प्रतीक चिन्ह है पूरा उगता सूर्य एवं ग्यारह छल्ले, ठीक है। पूरा उगता हुआ सूर्य एवं ग्यारह छल्ले जो है एशियाई गेम का प्रतीक चिन्ह है। और एशियाई गेम का मोटो है ईवर ऑनवर्ड, यानी हमेशा आगे की ओर, याद रखिएगा। तो यहाँ पे प्रतीक चिन्ह है full rising sun and eleven rings, ठीक है। और प्रतीक चिन्ह है पूरा उगता हुआ सूर्य ग्यारह छल्लों के साथ, और इसका मोटो है आपका ईवर ऑनवर्ड, यानी कि हमेशा आगे की ओर। और दोस्तों आपके एग्जाम में पूछा था पैरालंपिक का मोटो। पैरालंपिक का मोटो है गति में आत्मा, यानी spirit in motion, spirit in motion, याद रखिएगा। पैरालंपिक का मोटो स्पिरिट इन मोशन। और एशियन गेम का मोटो है ईवर ऑनवर्ड, हमेशा आगे की ओर। एंड ओलंपिक का मोटो है, आप सबको पता है, सीटीएस अल्टियस फोर्टियस कम्युनिटर, यानी फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर टुगेदर, और तेज और ऊंचा और बलशाली एक साथ, याद रखिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों कि मानव शरीर में प्रधान ग्रंथि कौन सी है? What is the main gland in human body? यहाँ पे प्रधान ग्रंथि यानी मास्टर ग्लैंड की बात हो रही है। तो जो हमारा पीयूष ग्रंथि यानी पिट्यूटरी ग्लैंड है वो हमारे शरीर की जो है प्रधान ग्रंथि है, मास्टर ग्रंथि है, क्योंकि यह अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों की नियंत्रण करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा स्वास्थ्य संबंधी फिटनेस का घटक है? अभी जस्ट मैं बताई हूँ कि स्वास्थ्य संबंधी फिटनेस के अंतर्गत जो फिजिकल फिटनेस है दो भागों में बांटा गया है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, which of the following is a component of health related fitness. तो हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत muscular strength, muscular endurance, cardio respiratory endurance, flexibility and body composition आता है। तो यहाँ पे मस्कुलर एंडोरेंस, कार्डियो रेस्पिरेटरी एंडोरेंस यानी कि पेशी सहन शक्ति और कार्डियो रेस्पिरेटरी एंडोरेंस, ये दोनों हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक से ज़्यादा ऑप्शन राइट है, तो यहाँ पे उपरोक्त में से एक से अधिक option number D more than one of the above आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। जो प्रतिक्रिया क्षमता है, रिएक्शन टाइम है, यह स्पीड के अंतर्गत आता है। जो motor skill related physical fitness है ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हथेली को आगे या ऊपर की ओर घुमाने को क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, what is the term used to rotate the palm forward upward. तो यहाँ पे फॉरवर्ड या अपवर्ड यानी ऊपर या आगे की ओर घुमाने को क्या कहते हैं हथेली को? तो दोस्तों जब हम पीठ की तरफ लेटते हैं, हाथ ऊपर की तरफ हथेली होता है, आसमान की तरफ फेस करता है, तो उसे हम सुपाइनेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? सुपाइनेशन। इसका जस्ट उल्टा प्रोनेशन होता है। जब हम पेट के बल लेटते हैं, हमारी हथेलियाँ ज़मीन को फेस करती हैं, ज़मीन की तरफ करते हैं, वो आपका प्रोनेशन होता है। याद रखिएगा दोनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की अस्थियां किस आधार पर वर्गीकृत की जाती हैं? Bones of human body are classified on what basis, यानी किस बेस पर मानव शरीर की अस्थियों को क्लासिफाइड यानी कि वर्गीकृत किया गया है। तो दोस्तों मानव शरीर की अस्थियों को साइज एंड शेप यानी कि परिणाम और आकार के आधार पर पांच भागों में बांटा गया है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। पांच भागों में बांटा गया है, long bone, short bone, flat bone, irregular bone, sesamoid bone. Long bone के अंतर्गत हमारा लंबी अस्थियां आती हैं, जैसे कि लीवर का काम जो करता है, जो हाथों पैरों में जैसे humerus, radius, ulna, femur, tibia, fibula आती है। ये लंबी अस्थियों में बीच में एक खोखला भाग होता है जिसे हैवर्सियन नाल कहते हैं, जिसके अंदर अस्थि मज्जा होता है जो रक्त का निर्माण करता है।
एक हड्डियाँ खोखली होती है इसलिए अधिक बोझ उठा सकती हैं, हल्की होती हैं। दूसरा होता है शॉर्ट बोन, जो छोटी अस्थियाँ होती हैं, जैसे हमारी कलाई की और टखने की, यानी कि टार्सस और कार्पस बोन होती हैं, और यह संबंधित अंगों को ताकत प्रदान करती हैं, ऊपर से कठोर और भीतर से खोखली तिकोनी होती हैं। तीसरा बाटा क्या है? फ्लैट बोन, जो चपटी होती हैं और यह जहाँ पे सुरक्षा की आवश्यकता होती है वहाँ होती है, जैसे हमारे कपाल में, हमारे पसलियों में, हमारे स्केपुला में, यानी कंधे में। चौथा बाटा क्या है? इरेगुलर बोन, अनियमित अस्थियाँ, जो हमारे चेहरे की और कुछ रीढ़ की हड्डियाँ आती हैं इरेगुलर बोन के अंतर्गत। पांचवा बाटा क्या है? सीसामॉइड बोन, जिसे कंडरास्थियाँ भी बोलते हैं। यह कंडरा में विकसित होने वाली जोड़ों के आसपास होने गुजरने वाली होती है। जैसे यहाँ पे पटेला, हमारा घुटने की जो ऊपर पटेला कटोरा जैसा लगा होता है, पटेला सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है सीसामॉइड बोन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, हृदय के दाएं निलय से रक्त को शुद्ध करने के लिए किस धमनी द्वारा फेफड़ों तक ले जाया जाता है? Which artery carries purified blood from the right ventricle of the heart to the lungs? तो दोस्तों हृदय के दाएं निलय से रक्त को शुद्ध करने के लिए कौन सी धमनी फेफड़ों तक ले जाता है? तो आप सबको पता है, तो यह ले जाता है पल्मोनरी धमनी। कौन ले जाता है? पल्मोनरी धमनी अशुद्ध रक्त को शुद्ध करने के लिए ले जाता है फेफड़ों में, वहां से शुद्ध होकर के पल्मोनरी शिराओं में वापस आकर के बाएं अलिंद में आता है, बाएं अलिंद से बाएं निलय में, बाएं निलय से शुद्ध रक्त, शुद्ध रक्त जो है एओर्टिक वाल्व के रास्ते महाधमनी में जाता है और समस्त अंगों में भेज दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानी में घुलनशील विटामिन कौन सा है? Which is a water soluble vitamin? तो दोस्तों आपको पता है पानी में घुलनशील विटामिन बी, सी और एच है, ठीक है, ये पानी में घुलनशील विटामिन है। और वसा में घुलनशील विटामिन, फैट सोल्यूबल विटामिन के अंतर्गत कीड़ा आता है, ठीक है, के आई कीड़ा, ठीक है, के ई डी ए, ठीक है, के ई डी ए कीड़ा। तो पानी में घुलनशील विटामिन कौन सा है? बी सी एच है। तो यहाँ पे विटामिन ए वसा में घुलनशील है, विटामिन ई वसा में घुलनशील है, विटामिन के वसा में घुलनशील है। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है जो विटामिन पानी में घुलनशील है। तो यहाँ पे उपरोक्त में से कोई नहीं ऑप्शन आपका राइट होगा, नन ऑफ द एबव आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, क्रमाकुंचन होता है, पेरिस्टालसिस अकर्स इन। तो पेरिस्टालसिस जो क्रिया होती है, क्रमाकुंचन क्रिया, जिसके कारण भोजन आगे बढ़ता है, तो यह प्रक्रिया होती है हमारे मुख के बाद आइसोफेगस यानी ग्रॉस नली में। आइसोफेगस यानी कि ग्रॉस नली में क्रमाकुंचन गति होती है, पेरिस्टाल्टिक क्रिया होती है, जिसके कारण भोजन आगे बढ़ता है और स्टोमच यानी आमाशय में जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Netaji Subhash National Institute of Sports Patiala का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? Netaji Subhash National Institute of Sports Patiala was inaugurated by whom? तो दोस्तों Netaji Subhash N S N I S का जो उद्घाटन किया गया था वो डॉक्टर के एल श्रीमाली के द्वारा सात मई उन्नीस सौ इकसठ को किया गया था। ठीक है, डॉक्टर के एल श्रीमाली के द्वारा सात मई उन्नीस सौ इकसठ को किया गया था, जो एडहॉक इंक्वायरी कमेटी उन्नीस सौ अंठावन के सदस्य थे। और N S N I S Patiala सात मई उन्नीस सौ इकसठ को स्थापित किया गया था पंजाब के मोतीबाग पैलेस में, एन आई एस यानी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स के नाम से। लेकिन इसका एन एस एन आई एस नाम रखा गया तेईस जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को। और दोस्तों जो N S N I S Patiala है यह एशिया का सबसे बड़ा खेल संस्थान है और खेल के मक्का के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो I hope कि दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ये था बीस क्वेश्चन आज के सेशन का। अब शाम को भी आपको वीडियो जरूर मिलेगा। तो दोस्तों इसी तरह आप डेली बेसिस से प्रैक्टिस करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।